हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग Computer fundamental के टॉप 15 बेसिक प्रश्न को देखेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक ये सीरीज चलेगा जिसमें लगातार जो है ना पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन का जो है ना हम लोग सेट लगाएँगे। तो आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है यूनिवैक इज. यूनिवैक मतलब कि इसका फुल फॉर्म पूछा जा रहा है कि यूनिवैक का फुल फॉर्म है क्या है। तो इसको सबसे पहले आप तोड़ लेंगे, यू एन आई वी अलग हो जाएगा ए और हो जाएगा सी। तो यू एन आई वी से आपका हो जाएगा यूनिवर्सल, ए से हो जाएगा ऑटोमेटिक और सी से हो जाएगा computer, यूनिवर्सल ऑटोमेटिक Computer. अब आप ऑप्शन को देखेंगे यूनिवर्सल ऑटोमेटिक Computer, आपका पहला ही आंसर मिल गया। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए। राइट आंसर हो जाएगा ए। यूनिवैक का फुल फॉर्म हो गया universal automatic computer. Next question है the basic operations performed by computer. कौन कौन से बेसिक ऑपरेशंस हैं जिसको Computer परफॉर्म कर सकता है। तो पहला ऑप्शन है अरिथमेटिक ऑपरेशंस, हाँ करता है, जितने भी एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन जो भी ऑपरेशंस हैं ये सब क्या होता है, अरिथमेटिक ऑपरेशंस, तो इसे परफॉर्म करता है। लॉजिकल ऑपरेशन जैसे हो गया आपका एंड और नॉट, ये सब क्या होता है, ये भी ऑपरेशन को परफॉर्म करता है लॉजिकल यूनिट से। और इन सारे ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के बाद उसको स्टोर भी मेमोरी में कर सकता है। तो इसका राइट, राइट आंसर क्या हो जाएगा, D, all of the above, यानी कि ये अरिथमेटिक ऑपरेशन भी करता है, लॉजिकल ऑपरेशन भी करता है और उसको स्टोर भी कर सकता है। तो राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the brain of any computer system is. ये एस बी टी का सबसे फेवरेट क्वेश्चन है, लगभग मैं सभी एग्जाम में जो है ना इसे पूछ दिया जाता है कि Computer सिस्टम का ब्रेन किसे कहा जाता है। तो हम सभी जानते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, C, CPU is the right answer. CPU is also known as brain of the computer. और सीपीयू का फुल फॉर्म होता है central processing unit, central processing unit इसका फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the two kind of main memory are. दो काइंड का मेन मेमोरी होता है, लेकिन वो कौन कौन सा होता है ये देखना आपको। तो प्राइमरी और सेकेंडरी ये दो मेन मेमोरी नहीं है, दोनों प्राइमरी मेमोरी को ही मेन मेमोरी कहा जाता है, लेकिन यहाँ पे सेकेंडरी तो ये नहीं होगा, ये क्या होगा, नहीं होगा। रैंडम और सीक्वेंशियल भी नहीं होगा। रोम और रैम ये राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा क्या, सी। प्राइ-, प्राइमरी मेमोरी दो प्रकार का होता है, रैम और रोम। हम लोग देख चुके हैं कि जो मेम-, मेमोरी होता है वो मेमोरी दो तरह का होता है, कौन कौन, तो एक होता है प्राइमरी, दूसरा होता है सेकेंडरी। प्राइमरी और ये हो गया प्राइमरी और ये हो गया सेकेंडरी। और प्राइमरी दो तरह का होता है, यहाँ पे आपका हो जाएगा रैम और रोम। यही पूछा जा रहा है कौन होता है प्राइमरी, और प्राइमरी मेमोरी को मेन मेमोरी कहा जाता है, तो रैम एंड रोम आंसर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है Computer is free from tiresome and boredom. इसका सिंपल में आप लिखें लैंग्वेज तो टायर्डनेस, इसका क्या क्या टायर्डनेस, यानी कि इसे थकावट नहीं होता है। और इसको होता है बोर्डम मीन्स कंसंट्रेशन, इसका कंसंट्रेशन कभी आ, कम नहीं होता है, इसे भी हम लोग देख चुके हैं। तो Computer जो है ना फ्री होता है किससे, थकावट से, टायर्डनेस से और लैक ऑफ कंसंट्रेशन से, यानी कि उसका कंसंट्रेशन कभी कम नहीं होता है और वो कभी थकता नहीं है। और ये वर्ड जो है ना देता है ऐसा, ऐसा मीनिंग डिलीजेंस। डिलीजेंस मतलब computer is free from tiredness and lack of concentration. इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। एक्यूरेसी का मतलब कि सही काम करता है, रिलायबिलिटी का मतलब बहुत अच्छे से काम करता है, आसानी से काम करता है, वर्सेटिलिटी का मतलब होगा कि किसी भी डेटा पे काम कर सकता है, वर्सेटाइल मशीन है, इसलिए इसको कहता है वर्सेटाइल मशीन। इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये हाइब्रिड Computer इज. हम लोग Computer देखे थे वर्क्स के आधार पे Computer जो है ना तीन प्रकार का था। पहला था आपका डिजिटल Computer, दूसरा था एनालॉग Computer और तीसरा था हाइब्रिड Computer. तो डिजिटल Computer वैसा Computer जो जीरो वन पे काम करता है डिजिटल कहते हैं, और वैसा Computer जो एनालॉग डेटा पे काम करता है जैसे कि वोल्टेज हो गया, करंट हो गया, स्पीड हो गया, इस पे काम करता है एनालॉग Computer. और इन दोनों को कंबाइन करते हैं डिजिटल और एनालॉग को, तो क्या बनता है हमारा हाइब्रिड Computer. हम एग्जाम्पल में बताते हैं आपको कि जो आपके पेट्रोल पंप पे जो Computer लगा हुआ रहता है, जिससे आप जब पेट्रोल लेते हैं तो एक तरफ से आपको पेट्रोल मेजर करता है और एक तरफ से पैसे को काउंट करता है, तो वहाँ पे हाइब्रिड Computer यानी कि जो काउंटिंग करता है पैसा का वो होता है डिजिटल Computer, और जो तेल का मेजरमेंट करता होता है एनालॉग Computer, और दोनों को मिला दिया तो क्या बन गया हाइब्रिड Computer. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका resemble both digital and analogue computer, यानी कि दोनों को मिला के बनाया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। डिजिटल और एनालॉग को मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा आपका हाइब्रिड Computer. नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does G U I stands for. G U I का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है कि जी यू आई का फुल फॉर्म क्या होता है। तो जी मीन्स होता है ग्राफिकल, ग्राफिकल, you means होता है यूजर और I means होता है इंटरफेस, इंटरफेस। तो आप यहाँ से देख सकते हैं ग्राफिकल यूजर इंटरफेस किसमें ऑप्शन है, ग्राफिकल यूजर इंस्ट्रक्शन ये नहीं होगा, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस ग्राउंड है ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, और जनरल यूजर इंस्ट्रक्शन ये भी नहीं होगा, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा D, graphical user interface. Next question है, which of the following is not a point and draw device. इसमें से कौन जो है ना पॉइंट एंड ड्रॉ डिवाइस नहीं है। पॉइंट that means कि किसी चीज़ को आपको स्क्रीन को पॉइंट करना था उसको पॉइंट कर ले और उस पर हम लोग कुछ भी ड्रॉ करना है तो इसे ड्रॉ भी कर ले। तो कीबोर्ड से तो आप ड्रॉ नहीं कर सकते हैं, ट्रैक बेल है ट्रैक बेल से ड्रॉ कर सकते हैं, यहाँ पे कह रहा है कि टच स्क्रीन इससे भी ड्रॉ कर सकते हैं। अभी टच स्क्रीन से ही हम काम कर रहे हैं, देखिए कुछ भी ड्रॉ कर ले रहे हैं और माउस से भी ड्रॉ कर सकते हैं। माउस क्या है, पॉइंटिंग डिवाइस है, तो उससे भी हम लोग लाइनिंग को ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ कह रहा है कि नॉट कौन नहीं है, तो ये तीन को तो है ही, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा ए। कीबोर्ड से आप ड्रॉ नहीं कर सकते हैं और स्क्रीन को पॉइंट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पॉइंट करने के लिए पॉइंटिंग डिवाइस होता है और कीबोर्ड पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, Which unit is responsible for converting the data received from the user into a computer understandable format. कह रहा है कि इसमें से कौन सा डिवाइस है जो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है कि जब वो यूजर से डाटा को रिसीव करता है और उसको अंडरस्टैंडेबल फॉर्मेट यानी कि समझने वाला फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देता है। तो देखिए मेमोरी यूनिट तो आपको ये सेव करता है, ये कुछ कन्वर्ट नहीं करता है। अर्थमेटिक लॉजिक क्या होता है कि ये ऑपरेशंस करता है, तो ये भी नहीं होगा। इनपुट यूनिट बचा और आउटपुट, तो आउटपुट तो आपका रिजल्ट देता है, एक बचा इनपुट यूनिट। तो यूजर से कौन लेता है डाटा, हम लोग इसे भी देख सकते हैं कि यूजर से लेता है फ्रॉम यूजर, तो रिसीव्ड फ्रॉम यूजर। तो ये कौन करता है, इनपुट डिवाइस डाटा रिसीव करता है और उसको समझने वाले फॉर्मेट में यानी कि अंडरस्टैंडेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करता है कौन, इनपुट डिवाइस। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the only language which the computer understands. कौन सा ऐसा एक लैंग्वेज है जिसे Computer समझता है, बाकी किसी लैंग्वेज को नहीं समझता है। तो हम लोग जानते हैं कि डिजिटल लैंग्वेज को यानी कि जीरो वन को वो समझता है, बाकी किसी लैंग्वेज को वो नहीं समझता है। बाकी किसी लैंग्वेज से जो हम लोग काम करते हैं वो सॉफ्टवेयर की सहायता से करते हैं, लेकिन वो जो समझता है वो सिर्फ जीरो और वन समझता है, और इसी को बोलते हैं बाइनरी नंबर, बाइनरी नंबर या फिर डिजिटल डेटा या मशीन कोड। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, बस बाइनरी लैंग्वेज। और बाइनरी लैंग्वेज क्या होता है, जीरो और वन, इसी को बोलते हैं डिजिटल डेटा। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the smallest unit of data in computer is. Data का जो है ना सबसे स्मॉलेस्ट इन डेटा का सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है Computer में। तो Computer में देखिए सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट हो जाएगा क्या, इसका बीट। जैसे ये जीरो क्या हो गया, एक बीट हो गया, ये क्या हो गया, एक बीट हो गया। और वन ये भी क्या हो गया, एक बीट हो गया। अगर हम एक दो तीन चार जीरो दे दिए तो कितना हो गया, फोर बीट हो गया। अगर zero one zero one zero one दे दिया तो ये कितना हो गया, सिक्स बीट हो गया। तो जीरो हो एक बीट या वन हो तो एक बीट। यहाँ पे सबसे छोटा क्या हो गया हमारा, बीट हो गया, बीट सबसे छोटा यूनिट हो गया। अब ऐसे आठ बीट मिल जाते हैं, ऐसे आठ बीट जब मिलते हैं तो क्या बनता है हमारा, बाइट बन जाता है, एक बाइट बन जाता है। आठ बीट को एक बाइट बोलते हैं, ठीक है ना। तो सबसे स्मॉलेस्ट क्या हो गया आपका, बीट हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, The input machine which originated in the United States around 1880 is, ऐसा कौन सा इनपुट मशीन है जो यूएसए में, यूनाइटेड स्टेट में 1880 के समय में जो है ना इसका आविष्कार किया गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। ऐसे तो सभी इनपुट डिवाइस हैं, लेकिन कह रहा है कि 1880 में यूएसए में किसका आविष्कार किया गया था, तो हो गया राइट आंसर सी, कीबोर्ड का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, What does the computer stands for. यहाँ भी आपसे Computer का फुल फॉर्म पूछा जाता है कि Computer का फुल फॉर्म क्या होगा, तो आप देख लीजिए ऑप्शन से, commonly operated machine use in technical and research organisation, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, A, option A. Next question है, योटा बाइट, यानी कि यहाँ पे वन होगा, वन योटा बाइट जो है ना वो किसके बराबर होगा, तो वन योटा बाइट जो होता है दस सौ चौबीस जेटा बाइट के बराबर होता है, दस सौ चौबीस जेटा बाइट के बराबर होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। एंड लास्ट क्वेश्चन होगा इसका, Which of the following is not function of input device. इसमें से कौन सा जो है ना इनपुट डिवाइस का फंक्शन नहीं है। कह रहा है कि it reads instruction and data from outside outside world, तो ये तो होता है इसका function. It converts the data into computer acceptable format, ये भी देखा, अभी देखे हम लोग कि डेटा को वो लेता है और समझने वाले फॉर्मेट यानी कि एक्सेप्टेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट ऑप्शन है it makes the data into user understandable format. देखिए यहाँ पे ये कंफ्यूजिंग वर्ड है, देखिए यूजर अंडरस्टैंडेबल फॉर्मेट में ये कन्वर्ट नहीं करता है, बल्कि ये Computer अंडरस्टैंडेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करता है। जो भी हम लोग से डाटा ये लेता है A B C D one two three, तो वो तो आपका इंग्लिश या हिंदी में आप लिखते हैं और Computer में एंट्री करते हैं और उसको वो कन्वर्ट करता है जीरो और वन में, और जीरो वन Computer की भाषा है ना कि यूजर की भाषा है, तो यूजर अंडरस्टैंडेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट नहीं करता है। यही इसका गलत आंसर हो गया। यानी कि यहाँ पे कह रहा है not a function of input device, तो किसी भी डेटा को यूजर के फॉर्म में कन्वर्ट करना इसका काम नहीं होता, किसका, इनपुट डिवाइस का, ठीक है ना। वो सॉफ्टवेयर का काम होता है जो हमको ऐसे फॉर्मेट प्रोवाइड करेगा कि यूजर उसको रीड कर सके, इनपुट डिवाइस का नहीं। इनपुट डिवाइस जो है ना जीरो वन में कन्वर्ट करता है डाटा को लेकर के। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, सी। तो ये आपका टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन हुआ। इस तरह से जो है ना एक सीरीज हम लोग चलाएंगे जिसमें पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन का जो है ना हम लोग पाँच या छः जो है ना टेस्ट लेंगे, और ये आपके क्वेश्चन जो होगा वो आपके university exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो आप इसे देखें, देखिए वीडियो कैसा लग रहा है। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक और सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो आएगा तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद अंत तक वीडियो देखने के लिए।